हे गाइस, घर में आ गया आपके साथ शेयर करने हैं बहुत सारे मिल्क शेक्स। तो आज मैं बनाने वाली हूँ और दो वीडियोस इसमें, मतलब दो शेक्स साथ में ही हैं। सबसे पहले तो आपको देखिए क्या होगा, किसका शेक बनने वाला है, kitkat shake, जिसके लिए मैंने लिया खूब सारी आइस, फिर उसके बाद आधा ग्लास दूध, फिर उसके बाद हम डालेंगे किटकैट कॉफ़ी डाली है मैंने ये, क्योंकि हम kitkat Coffee Shake बना रहे हैं। ट्राई करने में ट्राई करके देखो अच्छा है, मतलब मुझे तो बहुत अच्छा लगा। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच कॉफ़ी, एक चम्मच चीनी और किटकैट और वनीला आइसक्रीम, ये सब डाला। किटकैट ये ना, आपने ये वाली किटकैट देखी है जो थोड़ी लंबी वाली होती है, इसके अंदर दो किटकैट जितनी होती है ये, तो मैंने वो ली थी। अब मैंने उसमें से एक पार्ट तो बीच में डाल दिया और एक पार्ट बाद में। अगर मैं बस छोटी होती तो मैं उसको और आधा आधा करती, पर नहीं है तो मज़े। अब मैंने उसको मिक्स कर दिया और उसके बाद मतलब मिक्सी में, ब्लेंडर जो भी आप यूज़ करते हो, उसमें मैंने बनाया है coffee shake. Look at that, इसके अंदर कॉफ़ी का भी टेस्ट आएगा और किटकैट का भी टेस्ट आएगा और ऊपर से एक और आइसक्रीम डाल दी। देखो सजाने के लिए हम यहाँ पे थोड़े से ज़्यादा आइसक्रीम वगैरह डालते हैं, आप उसका भी आधा आधा कर सकते हो। ऊपर से और किटकैट और थोड़े से कॉफ़ी या कोको पाउडर डालेंगे और आप अपने खुद पियो। आईपीएल आने वाले हैं यार, एंजॉय करो। बढ़िया बढ़िया स्नैक्स और ड्रिंक्स आप साथ शेयर करूँगी ताकि आप सब देखते देखते क्रिकेट मैच ट्राई कर सको। और आइडियाज़ दे देना क्या क्या और आपके लिए बना सकती हूँ। kitkat shake तो हो गया रेडी। सेकेंड चीज़ हम बनाएंगे Oreo shake. किटकैट और Oreo shake तो मेरे फेवरेट है, बस मैं किटकैट और Oreo shake में ना थोड़ा थोड़ा अलग सा कुछ कुछ बता रही हूँ जो कि आप ट्राई कर सके ना, क्योंकि आपको पता है मेरी वीडियो देखो तो कुछ ना कुछ नया एक्सपेरिमेंट देखने को तो मिलेगा ही मिलेगा, चाहे छोटू सा ही क्यों ना हो। तो अभी हम बनाएंगे Oreo shake, जिसके अंदर हम आइस डालेंगे, दूध डालेंगे, सेम वैसे ही लास्ट शेक की तरह। फिर उसके बाद हम डालेंगे chocobar ice cream. Vanilla ice cream की जगह आप चोकोबार भी ट्राई कर सकते हो, इसके अंदर चॉकलेट का भी टेस्ट आएगा थोड़ा थोड़ा, तो टेस्टी लगेगा। चोकोबार ओरियो, इसका नाम रखेंगे चोकोबार Oreo shake, है ना, chocolate shake <laughs> ओरियो वाला चॉकलेट Oreo shake, आप डिसाइड करो। तो इसके अंदर मैंने आइसक्रीम डाली, फिर उसके बाद हम डालेंगे नॉर्मली ओरियो। यहाँ मैंने दस रुपये का वो जो छोटू वाला पैकेट आता है ना वो लिया है। आपको पता है ओरियो में एक बीस रुपये वाला भी आया है जिसके अंदर जो अंदर वाइट वाली क्रीम होती है ना वो डबल है, और उसके उन्होंने दस रुपये ज़्यादा कर दिए। मतलब ये तो बहुत गलत करा, मैं तो नाराज़ हूँ, मतलब ये क्यों करा है। उसके बाद मैंने एक पूरा पैकेट डाल दिया और एक बिस्किट बचा लिया ऑब्वियसली बाद में ऊपर से डेकोरेट करने के लिए। ये हमारा ओरियो, अब मन तो कर रहा है इसको ऐसे ही खा पी लो, बट नहीं, हम इसको मिक्स करेंगे और Oreo shake बनाएंगे। Oreo shake बंद करेंगे और Oreo shake बनाएंगे। लुक एट that, ये थोड़ा thick shake जैसा बना है, बहुत अच्छा लग रहा है। सेम ग्लास लिया, ये देखो कंसिस्टेंसी कैसी है, यम।
ग्लास लेंगे, उसके अंदर हम डालेंगे अपना Oreo shake. फिर सजाने के लिए हम थोड़े से चॉकलेट सिरप, टेस्टी भी लगता है नहीं भी लगता, कुछ कुछ लोगों को मर्ज़ी है अपनी अपनी। और अपने फ्रेंड्स को भी खिलाओ पिलाओ। और यार बताना मुझे आपको इन दोनों में जो मैंने ये ट्विस्ट ऐड करे हैं आपको कैसे लगे। I hope आपको पसंद आया हो। नॉर्मली ये डाल के मैं डाल रही हूँ ऊपर से अपना शेक और फिर फिर से आइसक्रीम, फिर फिर से Oreo and our KitKat coffee shake and Oreo chocobar shake, chocolate shake is ready. आपको इन दोनों में से कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, या फिर आपको किटकैट और ओरियो में से ही क्या अच्छा लगता है, मुझे बताना कमेंट सेक्शन में। आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको पसंद आया हो। लाइक this video, comment करके बताओ कैसा लगा, और subscribe करो और अपने फ्रेंड्स को भी share करो ताकि वो भी मेरे वीडियोस देख सकें। Thank you, bye.